नमस्कार, स्वागत है आपका kkb news में। मैं हूं आपके साथ में नितिन चौधरी। यूपी में उपचुनाव है, तारीखों में बदलाव हो गया, 20 नवंबर को चुनाव होना है, गंगा स्नान बीच में था। हमारे साथ बातचीत करने के लिए लोकदल के सांसद डॉक्टर सांगवान जी हैं, आप सांसद हैं बागपत से। वहीं गुलाम मोहम्मद साहब हैं, आप विधायक हैं सिवालखा से, और उज्जवल जी भी हैं। इनसे बातचीत करेंगे mirapur के चुनाव को लेकर के क्या माहौल ये देख रहे हैं और जो नाराज़गी है, पंचायतों का दौर चल रहा है, कभी गुज्जर समाज नाराज़ लग रहा है तो कभी त्यागी समाज, क्या कैसे देख रहे हैं इस चुनाव को और क्या इस बार मिथिलेश पाल चुनाव जीतने में कामयाब होंगी या चुनाव फंसा हुआ है? जी सांसद जी।
चुनाव कहाँ फंसा हुआ? चुनाव तो नहीं फंसा हुआ। इस समय हमारे प्रदेश का जो माहौल है, वातावरण है, ये बिल्कुल प्रदेश विकास की तरफ बढ़ रहा है और कानून व्यवस्था हमारी दुरुस्त है। इस समय अपराधी भयमुक्त हैं, वो गायब हैं और भ्रष्टाचार मुक्त हमारा शासन है और आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी की हुकूमत है। तो ऐसे में और आदरणीय चौधरी जयंत जी जो किसानों की और गरीब की आवाज़ है, और श्रद्धेय चौधरी चरण सिंह जी की जो विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, तो ये चुनाव तो इन इन दोनों चीज़ों पर चुनाव चल रहा है। और ना यहाँ कोई नाराज़गी की बात है, ना पंचायतों का दौर। आप कोई व्यक्ति बाहर का व्यक्ति आकर अपने दो आदमी बाहर से लेकर आ गए, वो बता दें मैं पंचायत कर रहा हूँ, उसके कोई मायने नहीं है।
आज मीटिंग थी गुज्जर समाज की, ऐलान किया गया शंभुल राणा को समर्थन का गुज्जर समाज की तरफ से।
सभी वो किसी के हाथ में नहीं, जो इस तरह की बातें करते हैं वो उनके पास में ऐसा नहीं कि वोट बैंक सारा या समाज उनके पीछे है। समाज अपने अच्छे बुरे को खुद जानता है और समाज जो पूरा गुर्जर समाज है, पूरा भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय लोकदल गठबंधन के साथ है, एनडीए प्रत्याशी के साथ है, मिथिलेश पाल के साथ है। वहाँ कोई ऐसा कोई ना ना विवाद है, ना कोई पक्षपात वाली बात है।
पूर्व मंत्री हैं, उन्होंने कहा कि ये ठेकेदार आ जाते हैं संविदा कर्मी, उस पर भी उन्होंने घोर आपत्ति आज जताई है उस मीटिंग में।
मैं फिर कह रहा हूँ आपसे कि समाज किसी के पीछे नहीं है। ऐसा नहीं कि वो लोग जो इस तरह की बात कर रहे हैं कि हमने समर्थन उसको दे दिया। ये समाज ये समाज जागरूक है और ये समाज भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय लोकदल विचारधारा के साथ है। चंदन चौहान जी हमारे सांसद हैं, यहाँ से उन्हीं के पहले वो विधानसभा की से यहीं से एमएलए थे, विधायक थे और पूरा समाज पूरी तरह से एनडीए प्रत्याशी मिथिलेश पाल के साथ है। इस समय जो माहौल है पूरे इस विधानसभा का, ये एनडीए प्रत्याशी की ओर है, मिथिलेश पाल की ओर है। मिथिलेश पाल भारी मतों चुनाव जीतने वाली हैं, भारी मतों से चुनाव जीतेंगे सब लोग जाति धर्म मजहब से ऊपर उठकर। और मैं ये कहता हूँ कि मुस्लिम समाज का वोट भी पूरी तरह से एनडीए प्रत्याशी मिथिलेश पाल जी के साथ, तो पहले भी एमएलए रही है और उसकी अच्छी पकड़ है समाज में, हर समाज में, हर वर्ग में, हर धर्म के लोगों में।
मुस्लिम समाज ही वोट कर रहा है,
करेंगे वोट, साथ हैं सब।
जी हमारे साथ में सिवालखास से विधायक हैं गुलाम मोहम्मद जी, क्या सच में लोकदल को वोट कर रहा है मुस्लिम समाज?
देखिए, आरएलडी की एक बैकग्राउंड है स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह जी से लेकर के और स्वर्गीय चौधरी अजीत सिंह जी से लेकर के और आज चौधरी जयंत हमारे नेता हैं। और आपने देखा होगा चौधरी साहब के टाइम में भी सब बातों से ऊपर उठ कर के लोग यहाँ वोट करते थे। यहाँ ऐसा भी माहौल था कि जब चौधरी साहब के एक दौर में आठ नौ एमपी बने मुसलमान, आठ नौ एमपी मुसलमान बने, तो उन सब चीज़ों से कोई एक दिन में कोई हो नहीं जाता, कोई एक दिन में कुछ बदलाव नहीं होते हैं, बल्कि हमारे जो भाईचारा है, मैं एक मीटिंग में था शामली, वहाँ भी आदरणीय चौधरी जयंत सिंह जी जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, माननीय मंत्री जी, उन्होंने साफ साफ कहा कि भाईचारा हमारे जिसमें हमारे दिल में बसा हुआ है उसको हम कभी छोड़ नहीं सकते। तो कोई
मुख्यमंत्री तो कह रहे हैं बटोगे तो कटोगे, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, वो उनके अपने हिसाब से स्टेटमेंट है, उनको अपने हिसाब से जो कहना है वो कहेंगे।
तो लोकदल का जो वोट बैंक है उस पर नुकसान नहीं होगा भविष्य में इसका, ऐसे बयानों का?
नहीं, ऐसा देखिए, मैं अभी मैं अपनी बात पूरी कर लूँ।
हम इकट्ठे हैं, हम पर फ़र्क नहीं पड़ता किसी हम पे किसी पर
मैं ये कहना चाहता हूँ, हमारे किसान मुसलमान भी हैं, किसान हमारे हिंदू भाई भी हैं, अगड़े भी हैं, पिछड़े भी हैं। तो उस फैक्टर को क्यों भूल जाते हैं जब मुसलमान की बात आती है कि अगर आरएलडी संघर्ष करेगी तो क्या मुसलमान के लिए नहीं होगा? मुसलमान पहले से साथ नहीं रहे उस संघर्ष में, उस लिहाज से फायदा तो मुसलमानों का भी होगा। मैं जिस बिरादरी से हूँ या जो भी किसान बिरादरी है हम लोगों की, तो क्या उन लोगों को फायदा नहीं होगा? ऐसा नहीं है, यहाँ ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ हमारी प्रत्याशी बहुत अच्छे मतों से जीत करके आ रही हैं और जहाँ तक हम लोग भी बराबर अपने कोशिश करेंगे, रिश्तेदारों में उसमें बहुत सारे अपने लोग भी हैं।
अभी तक तो मंच से गायब थे मुस्लिम विधायक लोकदल के, अब उतर गए हैं मैदान में, अब लगातार रहेंगे।
देखिए, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, अभी ऐसा नहीं है। अभी भाई हमारे अशरफ साहब और दूसरे लोग यहाँ मौजूद थे। मैं भी दीपावली की वजह से थोड़ा सा ड्राइवर वगैरह हमारे छुट्टी पर थे, तो इस वजह से मैं भी नहीं आ पाया। अब लगातार हम लोग आएंगे, एक दिन भी हम नहीं चूकेंगे, आप देखेंगे।
अच्छा सांसद जी, सिंबल लोकदल का प्रत्याशी भाजपा का, इस पर क्या कहेंगे? सपा के साथ जो गठबंधन अलग हुआ, ये कहा गया था कि यही वजह थी।
ऐसा कुछ नहीं है। प्रत्याशी प्रत्याशी एनडीए के हैं हमारे। हमने पहले कहा कि जो नौ की नौ जो उपचुनाव हो रहे हैं विधानसभाओं के, एनडीए प्रत्याशी चुनाव लड़ रहा है, यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। और ये प्रत्याशी एनडीए का है, आप इसको एनडीए का मान के चलो।
और ये पहले भी हमारी पार्टी से विधायक रही हैं मिथिलेश पाल जी, हमारी अच्छी पार्टी की नेता हमारी।
चर्चा थी कि अजीत राठी का टिकट डिक्लेयर होने वाला था, एन वक्त पर योगी जी का फ़ोन आता है और प्रत्याशी बदल दिया जाता है।
देखिए ये ऐसा कुछ ऐसा कुछ नहीं है, ना किसी का फ़ोन आने का सवाल है, ना कुछ सवाल है। ये फैसला श्रद्धेय चौधरी जयंत जी का फैसला है, उन्हीं का फैसला चलता है। कौन चर्चा क्या चला ले इस बात से कोई ताल्लुक नहीं है। और चर्चाएं तो चलती हैं चुनाव में, जब तक कोई नाराज नहीं कार्यकर्ता, कार्यकर्ता चौधरी अजीत जैन जी के फैसले के साथ हैं और साथ ही रहेंगे।
कार्यकर्ता नाराज लग रहे थे,
जो भी फैसला चौधरी साहब लेंगे,
प्रत्याशी को लेकर के नाराजगी थी कि उधार का प्रत्याशी है, लोकदल में कोई कार्यकर्ता नहीं था मजबूत,
जरा सी भी ना कभी नाराजगी थी ना नाराजगी है। और ये प्रत्याशी एनडीए के हैं, ये प्रत्याशी चौधरी जैन जी के हैं, जैन जी ने इनको प्रत्याशी बनाया है। ये राष्ट्रीय लोकदल की विधायक रही हैं, राष्ट्रीय लोकदल की आत्मा रा, रा, इनकी आत्मा राष्ट्रीय लोकदल में बसती है। ये चौधरी ये चौधरी चरण सिंह की विचारधारा को मानने वाली है, उसी विचारधारा पर चल रही हैं, उसी पे काम कर रही हैं।
तो सपा में चली गई थी पीछे,
और जैन जी का फैसला है, उसी पे सब सारे कार्यकर्ता, हमारे यहाँ ऐसा कुछ होता ही नहीं है। हमारे जो फैसला लेते हैं वो लेते हैं, मुख्य पार्टी के हैं, और जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी फैसला लेंगे उसी के साथ सब लोग रहते हैं।
तो फैसला सही था।
सही फैसला है।
अच्छा बताइए, गंगा स्नान जो पीछे खिसका है, राणा जी कह रहे थे, कादिर राणा, कि बीजेपी घबरा गई है इसलिए चुनाव को पीछे खिसका दिया।
बिल्कुल
नहीं, उनका कहना अलग है। देखिएगा, उनको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि ये मांग बहुत पहले से, ये मांग बहुत पहले से तमाम राजनीतिक दलों ने की थी कि गंगा स्नान का जो मेला, ये हमारा धार्मिक पर्व है और इस पर ज़्यादातर लोग गंगा स्नान के मेले पर जाते हैं जो किसान वर्ग हैं। गंगा स्नान के मेले पर वो आठ आठ दिन डेरे लगाकर वहाँ पर रहते हैं, है ना, स्नान के लिए जाते हैं। और ये तमाम राजनीतिक दलों ने पहले से मांग की हुई थी, तमाम राजनीतिक दलों ने मांग की है। ये ये फैसला कोई अकेला नहीं है और राजनीतिक दलों की मांग पर ही चुनाव आयोग ने फैसला लिया है और जो मतदान की डेट वो सही रखी है। धार्मिक मेला उससे चुनाव प्रभावित होने की संभावना थी।
राजनीतिक हलकों में ये भी चर्चा है कि अगले दुष्यंत चौटाला बन सकते हैं जयंत, इस पर क्या कहेंगे? आखिरी सवाल।
अब राजनीतिक गलियारों में तो कोई चर्चा है ही नहीं। अब पता नहीं कोई कोई आदमी जिसको ज़्यादा समझ बूझ नहीं है, ज्ञान ज़्यादा नहीं है, अब कोई भी तो जवान है सबकी, कोई कुछ बोल रहा कुछ बोल रहा, इन बातों पे थोड़ी हमें जाना ना इनकी हम चर्चा करते हैं ना विचार करते हैं, है ना। लोगों का अपना काम है, कोई कुछ कहता है, लेकिन लेकिन कम से कम कोई भी बात ठोस राजनीतिक व्यक्ति जो हैं, राजनीतिक दलों से जुड़े जो अच्छे व्यक्ति थे, उनकी क्या विचार क्या राय, राय तो उन्हीं की बोली जाती है, थोड़ी कि कोई भी आदमी सड़क पर चला कुछ कहने चल दे।
तो मिथिलेश जीत रहे हैं चुनाव?
मिथिलेश पाल चुनाव जीतेंगे, एनडीए की प्रत्याशी हैं, तमाम जाति धर्म मजहब के लोगों का उनके साथ समर्थन है। चौधरी चरण सिंह की विचारधारा को मानने वाले लोग, चौधरी जयंत जी में भरोसा रखने वाले लोग, आदरणीय मुख्यमंत्री जी में भरोसा रखने वाले लोग, प्रदेश की हुकूमत जो एनडीए की है उसमें भरोसा रखने वाले लोग, तमाम लोग गठबंधन के साथ हैं, एनडीए गठबंधन के साथ हैं, मिथिलेश पाल के साथ हैं, भारी मतलब चुनाव जीतेंगे।
चुनौती किससे है? आखिरी सवाल है मेरा, टक्कर किससे है सामने?
चुनाव में टक्कर थोड़ी है, हम जीत रहे हैं बढ़िया, बस कहाँ की टक्कर।
कोई टक्कर ही नहीं है। विधायक जी कोई चुनौती?
मैं समझता हूँ नहीं है,
कोई टक्कर नहीं है, एक तरफा चुनाव है।
एक तरफा चुनाव होगा और बहुत अच्छा चुनाव होगा, देखिएगा।
ठीक है
Thank thank you.
जी। हाँ,
भी उपस्थित हैं, उनका भी मैं स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और सभी लोगों से अनुरोध करता हूँ कि मंच पर आकर अपना स्थान ग्रहण करें।
तो ये थे राजकुमार सांगवान जी, एमपी लोकसभा बागपत, और गुलाम मोहम्मद थे सिवालखास से विधायक। इनका साफ कहना है कि जो निर्णय जयंत चौधरी जी ने लिया है उसके साथ हैं और इनको लगता है कि इस निर्णय का सर्व समाज साथ देगा और कोई भी पार्टी के अंदर नाराज़गी नहीं है और मिथिलेश पाल आसानी से mirapur विधानसभा क्षेत्र से चुनाव जीतने में कामयाब होंगी।
डॉक्टर राजकुमार सांगवान जी हमारे लोकप्रिय नेता हैं और बागपत से लोकसभा के सांसद हैं।
इस वीडियो के लिए बस इतना ही। नमस्कार।